गर्मियों की छुट्टिया शुरू होने वाली थी। कक्षा 3 की अध्यापिका ने कक्षा के विद्यार्थियों को कहा कि इन छुट्टियों में मैं तुम्हें कोई अवकाश कारें नहीं दूंगी। ये सुनकर सभी विद्यार्थी बहुत खुश हो गए और शूर मचाने स्कूल की छुट्या समापत होने वाली थी और सभी विद्यार्थी इस परियोजना कारे को लेकर बहुत उत्साहित थे८। स्कूल खुलने पर सभी विद्यार्थी अपने द्वारा एकत्रित सामान को सजा कर ले आए। अध्यापिका ने उन्हें बारी बारी से अपनी चीजें प्रस्तुत करने को कहा। सबसे पहले रागव ने कक्षा की समक्ष इखटे किये हुए खिलोने प्रस्तुत किये। उसके मांसी की बारी थी। वो एक बड़ी सी बोरी को खीशते हुए अध्यापिका के पास लाई। उसने गले में एक पॉलराइट कैमरा टांग रखा था। सभी हैरान थे कि मांसी क्या प्रस्तुत करने वाली है। तभी मांसी ने बोरी में से एक डिब्बा निकाला और अध्या अध्यापिका ने उत्सुक्ता से डिब्बे को खोला। डिब्बे के अंदर लिखा था कृपया मुस्करा ये। ये पढ़कर अध्यापिका के चहरे पर एक मुस्करा हटा गई। तभी मांसी ने कैमरे से उनकी तस्वीर खीच ली और उसकी कॉपी निकाल ली। मांसी ने अपनी बोरी को उल्टा कर दिया। उसमें बहुत सारे हस्ते हुए चेहरों की तस्वीर मौजूद थी। मांसी ने फिर अध्यापिका से कहा कि मैंने इन चुट्टियों में लोगों की हसी खटी की है। ये सुनकर सभी विद्यार्थियों ने तालियां बजाए और अध्या पिका ने मांसी के कारे को सरवोच घुशित किया। किसी की मुस्कुराहट सबसे सुन्दर उपहार है।